दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों घटना चक्र सामान्य अध्ययन पूर्वावलोकन श्रृंखला में प्रस्तुत है भारत के भूगोल से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों का संकलन, जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। इसमें हम भारत में पाए जाने वाले प्रमुख खनिजों से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों को कवर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। घटना चक्र सामान्य अध्ययन पूर्वावलोकन श्रृंखला के अंतर्गत भारत के प्रमुख खनिजों से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य जो आपके परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही उपयोगी हैं। दोस्तों आप जान लीजिए कि भारत अच्छे और विविध प्रकार के खनिज संसाधनों से संपन्न है, लेकिन इनका जो वितरण है या डिस्ट्रीब्यूशन है वो एक समान नहीं बल्कि असमान है। भारत में प्रायद्वीपीय चट्टानों में कोयला, धात्विक खनिज, अभ्रक और अनेक अधात्विक खनिजों के अधिकांश भंडार संचित हैं और प्रायद्वीप के पश्चिमी और पूर्वी पार्श्वों पर गुजरात और असम की तलहटी चट्टानों में अधिकांशतः तेल निक्षेप पाए जाते हैं, आपको पता भी है। प्रायद्वीपीय शैल क्रम के साथ राजस्थान में अनेक अलौह खनिज पाए जाते हैं और उत्तरी भारत के विस्तृत जलोढ़ मैदान आर्थिक महत्व के खनिजों से लगभग विहीन हैं और ये विभिन्नताएं खनिजों की रचना में अंतर्ग्रस्त भूगर्भिक संरचना, प्रक्रियाओं और समय के कारण से उत्पन्न होती हैं। दोस्तों जो विंध्य क्रम की शैल हैं इसमें स्थूल, मध्य और सूक्ष्म कणों वाले बलुआ पत्थर, शैल और चूना पत्थर शामिल हैं। जहां निचली विंध्य शैलें चूनेदार, मृण्मय और सागरी हैं, वहीं ऊपरी विंध्य शैलें नदीय और ज्वार नदीय मुखी हैं। दोस्तों चूने का पत्थर सीमेंट उद्योग का आधार है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य है। सीमेंट उद्योग का जो आधार है वो चूने का पत्थर है। भारत में सबसे महत्वपूर्ण खनिज युक्त शैल तंत्र धारवाड़ तंत्र है और ये शिलाएं अधिक धात्विक हैं। तो भारत में सबसे महत्वपूर्ण खनिज युक्त शैल तंत्र धारवाड़ तंत्र है और यहाँ पर अत्यधिक धात्विक खनिज पाए जाते हैं और इन धात्विक खनिजों में सोना, लोहा, मैंगनीज, अभ्रक, कोबाल्ट, क्रोमियम, तांबा, टंगस्टन और सीसा हैं। ये सभी धारवाड़ शैल तंत्र के खनिजों में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज हैं। दोस्तों भारत में दक्षिण पूर्व में उत्तरी पूर्वी पठारी पट्टी में खनिज संसाधनों के सबसे बड़े भंडार पाए जाते हैं और इसमें आप जान लीजिए छोटा नागपुर पठार, दंडकारण्य पठार और ओडिशा पठार इसी क्षेत्र पर अवस्थित है और यहाँ पर खनिज संसाधनों के सबसे बड़े भंडार पाए जाते हैं। इसके अलावा प्रायद्वीपीय क्षेत्र खनिज संसाधनों के सबसे बड़े भंडार हैं और इसे भारतीय खनिज का हृदय स्थल भी कहा जाता है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य है। दोस्तों आप जान लीजिए कि प्रायद्वीपीय क्षेत्र, जो भारत का प्रायद्वीपीय क्षेत्र है, वो खनिज संसाधनों के सबसे बड़े भंडार के रूप में है और इसे भारतीय खनिज का हार्टलैंड या हृदय स्थल कहा जाता है। खान मंत्रालय भारत सरकार की वार्षिक रिपोर्ट 2021-22 के अनुसार भारत में लगभग पंचानवे खनिजों का उत्पादन होता है, जिसमें चार ईंधन, दस धात्विक, तेईस गैर धात्विक, तीन परमाणु और पचपन गौण खनिज शामिल हैं। अब आइए लौह अयस्क से संबंधित जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं उनको जान लेते हैं। आप जानते हैं कि भारत में लौह अयस्क प्रमुख रूप से धारवाड़ शैल तंत्र में पाया जाता है और ये प्रश्न बार-बार परीक्षाओं में पूछा गया है कि भारत में लौह अयस्क किस शैल तंत्र में पाया जाता है, तो याद रखिएगा धारवाड़ शैल तंत्र में। और धारवाड़ शैल तंत्र भारत में पाई जाने वाली आर्थिक दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण शैलें हैं। और अगर भारत में लौह अयस्क उत्पादन के चार प्रमुख क्षेत्रों की बात करें तो इसमें उत्तर पूर्वी झारखंड, उड़ीसा, मध्य भारत में मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, प्रायद्वीपीय भारत में कर्नाटक और गोवा और अन्य क्षेत्रों में आंध्र प्रदेश, राजस्थान, केरल, गुजरात, हरियाणा और पश्चिम बंगाल हैं। तो भारत में लौह अयस्क उत्पादन के चार प्रमुख क्षेत्र हैं। पहला उत्तर पूर्वी क्षेत्र जिसमें झारखंड और उड़ीसा है, दूसरा मध्य भारत, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र है, तीसरा प्रायद्वीपीय भारत, इसमें कर्नाटक और गोवा आते हैं और अन्य क्षेत्रों में आंध्र प्रदेश, राजस्थान, केरल, गुजरात और हरियाणा तथा पश्चिम बंगाल शामिल हैं। छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले में जो बैलाडीला खान है, यहाँ से उत्तम कोट के हेमेटाइट और मैग्नेटाइट लौह अयस्क का उत्पादन होता है। याद रखिएगा, छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले में बैलाडीला खान से उत्तम कोट के हेमेटाइट और मैग्नेटाइट लौह अयस्क का उत्पादन होता है। एक और महत्वपूर्ण तथ्य है कि बैलाडीला खान भारत में सबसे बड़ी मशीनीकृत खान है और यहाँ से उत्पादित लौह अयस्क को विशाखापत्तनम बंदरगाह से जापान को निर्यात किया जाता है। कुद्रेमुख ये भी लौह अयस्क की खान है, ये कर्नाटक में है। कर्नाटक में मैग्नेटाइट लौह अयस्क पाया जाता है और राजस्थान के उदयपुर जिले में नाथरा की पाल और थूर हुंडेर क्षेत्र लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है। दोस्तों, आप जान लीजिए कि हेमेटाइट और मैग्नेटाइट ये दो प्रमुख लौह अयस्क हैं जिनसे कि उत्तम कोटि का लोहा इन अयस्कों से प्राप्त होता है। इंडियन मिनरल बुक 2020 के आंकड़े हैं, इनके अनुसार हेमेटाइट अयस्क का लगभग उन्यासी प्रतिशत पूर्वी क्षेत्र में, मैग्नेटाइट का तिरानवे प्रतिशत दक्षिणी क्षेत्र में पाया जाता है और भारत में हेमेटाइट लौह अयस्क की उपलब्धता वाले राज्य असम, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़ और ओडिशा तथा उत्तर प्रदेश हैं। मैग्नेटाइट की बहुलता वाले क्षेत्रों में कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, केरल, तमिलनाडु और गोवा हैं और हेमेटाइट और मैग्नेटाइट इनसे उत्तम कोटि का लोहा प्राप्त होता है। <clears throat> जस्ता या जिंक के बारे में जानते हैं। जस्ता सामान्यतः सीसे के साथ मिले हुए रूप में जस्ते के सल्फाइड से मिलता है और जस्ता लोहे में जंग लगने से रोकने के लिए मिश्रित धातु बनाने, शुष्क बैटरी, इलेक्ट्रोड, मोटर पुर्जा आदि में इस्तेमाल किया जाता है। जी आई पाइप या जी आई सीट, गैल्वेनाइज्ड आयरन, ये आप जान लीजिए जस्ते को जो है लोहे के ऊपर लेप चढ़ाकर उसे जंग रोधी बनाया जाता है या जंग लगने से रोकने के लिए इसका लेपन किया जाता है। भारत में राजस्थान राज्य का जस्ते के भंडार में और उत्पादन की दृष्टि से एकाधिकार है और एशिया का श्रेष्ठ जस्ता और सीसा भंडार भीलवाड़ा जिले के रामपुर आगूचा क्षेत्र में है और ये राजस्थान में है। भारत के राजस्थान राज्य का जस्ते के भंडार और उत्पादन की दृष्टि से एकाधिकार है और आप जानते हैं कि भीलवाड़ा जिले के रायपुर आगू रामपुर आगूचा क्षेत्र में एशिया का सबसे अधिक या सर्वोत्तम किस्म का जस्ता और सीता भंडार सीसा भंडार है। राजस्थान राज्य का जावर क्षेत्र जो कि उदयपुर जनपद में है, देश का सबसे बड़ा जस्ता उत्पादक क्षेत्र है और राजस्थान राज्य में स्थित सीसा और जस्ता के अन्य भंडारण क्षेत्रों में राजपुर देवारी क्षेत्र उदयपुर में, डूंगरपुर, अलवर, बांसवाड़ा और सिरोही हैं। भारत में जस्ता का अल्प जमाव भोतंग क्षेत्र सिक्किम में, रियासी जम्मू कश्मीर में, अल्मोड़ा टिहरी गढ़वाल उत्तराखंड में पाया जाता है। और हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड यानी एच जेड एल ने रामपुर आगूचा क्षेत्र में ब्रिटेन की सहायता से सुपर स्मेल्टर यंत्र की स्थापना की है, जो जस्ता और सीसा को गलाने का कार्य करता है। जस्ता के बाद आइए चांदी यानी सिल्वर से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों को देखते हैं। दोस्तों, चांदी जो है सामान्य रूप से अम्लीय आग्नेय शिलाओं में सीसा, जस्ता, तांबा आदि के साथ मिश्रित रूप में पाया जाता है और इंडियन मिनरल बुक के अनुसार भारत में चांदी का सर्वाधिक उत्पादक राज्य राजस्थान है, उसके बाद कर्नाटक का स्थान आता है। दोस्तों, आप जान लीजिए कि भारत में चांदी के अयस्क का भंडार राजस्थान में पहले स्थान पर, दूसरे पर झारखंड में, तीसरे पर आंध्र प्रदेश और थोड़ी मात्रा में कर्नाटक और मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, ओडिशा, मेघालय, सिक्किम, तमिलनाडु और महाराष्ट्र में मौजूद है। राजस्थान राज्य की जो जावर की खान है ये जस्ता के साथ चांदी उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है और कर्नाटक राज्य में कोलार और हट्टी की खानों से भी चांदी प्राप्त किया जाता है।
अब आइए आज के वीडियो में जो सबसे महत्वपूर्ण या जिस पर हम सबसे अधिक बात करेंगे, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस के बारे में। दोस्तों, आप जान लीजिए कि पेट्रोलियम जो है ये वर्तमान समय में बहुत ही प्रमुख ईंधन है। यातायात, मोटर वाहन, ऑटोमोबाइल उद्योग में इसका प्रयोग किया जाता है। पेट्रोलियम हाइड्रोजन और कार्बन का यौगिक है, इसलिए इसको हाइड्रोकार्बन कहते हैं। ये ठोस, तरल और गैस रूप में पाया जाता है। कच्चा पेट्रोलियम या क्रूड पेट्रोलियम लगभग 30 लाख वर्ष पुरानी सागरीय अवसादी शैलों से प्राप्त किया जाता है। भारत में ये टर्शियरी काल की चट्टानों की अपनतियों और फॉल्ट ट्रैप यानी भ्रंश फंदों में पाया जाता है। भारत में खनिज तेल के बारे में सबसे पहले 1860 में मार्घेरीटा के समीप Assam railway and trading company के द्वारा पता लगाया गया। इसके बाद 1867 में माकूम असम क्षेत्र में देश का पहला तेल का कुआँ खोदा गया। तो याद रखिएगा, 1860 में सबसे पहले मार्घेरीटा के समीप Assam railway and trading company के द्वारा खनिज तेल के बारे में पता लगाया गया और माकूम क्षेत्र असम में 1867 में देश का पहला तेल कुआँ खोदा गया। भारत में सबसे पुराना तेल भंडार डिगबोई असम में है और ये ब्रह्मपुत्र घाटी का तेल भंडार है। भारत में कच्चे खनिज तेल उत्पादन के जो चार प्रमुख क्षेत्र हैं उसमें ब्रह्मपुत्र घाटी, गुजरात तट, पश्चिमी अपतटीय क्षेत्र और पूर्वी अपतटीय क्षेत्र है। ब्रह्मपुत्र घाटी देश का सबसे पुराना तेल उत्पादक क्षेत्र है। इस क्षेत्र के मुख्य तेल उत्पादक क्षेत्रों में डिब्रूगढ़ और शिवसागर जिलों में स्थित हैं और यहाँ प्रमुख तेल उत्पादक केंद्र डिगबोई, नाहरकटिया, हगरी जनमोरान, रुद्रसागर, लकवा और सुरमा घाटी हैं। तो याद रखिएगा, ये जो हैं दोस्तों ब्रह्मपुत्र घाटी क्षेत्र में ये प्रमुख तेल उत्पादक केंद्र हैं। नून माटी तेल शोधन, नून माटी रिफाइनरी कारखाना असम राज्य में है और ये इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के अधिकार में है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बासठ में गुवाहाटी के निकट की गई थी। इसी तरह डिगबोई और नुमालीगढ़ तेल शोधनशाला असम राज्य में स्थित हैं। डिगबोई में रिफाइनरी की स्थापना 1901 में असम ऑयल कंपनी लिमिटेड द्वारा की गई थी और बाद में 1981 में इस रिफाइनरी का अधिग्रहण इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड यानी आईओसीएल के द्वारा किया गया था। गुजरात भारत में कच्चा तेल उत्पादन के संदर्भ में तीसरे स्थान पर है, अपतटीय क्षेत्र और राजस्थान के बाद। अंकलेश्वर जो कि गुजरात के भरूच जिले में है, 30 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल पर फैला खनिज तेल भंडार है। यहाँ तेल की खोज उन्नीस सौ अट्ठावन में की गई, उत्पादन 1961 में शुरू हुआ था।
और इसी तरह एक तेल क्षेत्र है लूनेज। लूनेज तेल उत्पादक क्षेत्र गुजरात राज्य में खंभात की खाड़ी के ऊपरी सिरे पर स्थित है। कलोल क्षेत्र जो अहमदाबाद गुजरात राज्य में है, इसके प्रमुख उत्पादन केंद्रों में नौग्राम, धोलका, सोमासन, कोसंबा आदि शामिल हैं। एक और तेल शोधनशाला है कोयाली। कोयाली रिफाइनरी आईओसीएल गुजरात राज्य में है और गुजरात के जामनगर जिले में जामनगर रिफाइनरी की स्थापना 1920 में महाराजा रणजीत सिंह ने की थी, तब इसे नवानगर के नाम से जाना जाता था। यहाँ रिलायंस इंडस्ट्रीज की विश्व की सबसे बड़ी रिफाइनरी स्थित है जामनगर में। भारत में पश्चिमी अपतटीय क्षेत्र तेल उत्पादन का महत्वपूर्ण केंद्र है। इसके अंतर्गत Bombay high oil area oil region ये मुंबई के तट से कुछ दूरी पर स्थित है। इस तेल क्षेत्र को रूस और भारत की संयुक्त टीम ने खोजा था और यहाँ पर यानी बॉम्बे हाई में तेल का पहला कुआं 1974 में खोजा गया था, खोदा गया था। इसके अलावा पश्चिमी अपतटीय क्षेत्र में भसीन क्षेत्र भी शामिल किया जाता है। ये तेल क्षेत्र बॉम्बे या मुंबई हाई के दक्षिण में स्थित हैं और अलिया बेट खनिज तेल क्षेत्र पश्चिमी तटीय क्षेत्र के अंतर्गत शामिल किया जाता है। ये तेल क्षेत्र भावनगर से कुछ दूर खंभात की खाड़ी में अलिया बेट द्वीप के पास स्थित है। तो अलिया बेट खनिज तेल क्षेत्र ये पश्चिमी तटीय क्षेत्र में खंभात की खाड़ी के पास अलिया बेट द्वीप के पास स्थित है। आइए भारत की प्रमुख रिफाइनरियों से संबंधित उनकी अवस्थिति के बारे में जान लेते हैं। तो देखिए, डिगबोई तेल शोधनशाला असम में है, गुवाहाटी रिफाइनरी असम में, बरौनी तेल शोधनशाला बिहार राज्य में, कोयली गुजरात में, बोगई गांव असम में, हल्दिया पश्चिम बंगाल में स्थित है। इसी तरह Mathura refinery, Mathura oil refinery आप जान लीजिए उत्तर प्रदेश में है, पानीपत रिफाइनरी हरियाणा में, पारादीप ओडिशा में, मुंबई महाराष्ट्र में, विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश में, मुंबई महाराष्ट्र में, कोच्चि रिफाइनरी केरल में, मनाली रिफाइनरी याद रखिएगा तमिलनाडु में, नागापट्टनम रिफाइनरी तमिलनाडु में, नुमालीगढ़ आप जान लीजिए नुमालीगढ़ तेल शोधनशाला असम में, मंगलौर तेल शोधनशाला कर्नाटक में, तातीपाका याद रखिएगा आंध्र प्रदेश में, बीना रिफाइनरी मध्य प्रदेश में, भटिंडा ये तेल शोधनशाला पंजाब राज्य में, डीटीए जामनगर गुजरात राज्य में, एसईजेड जामनगर गुजरात में और वाडीनार तेल शोधनशाला ये गुजरात राज्य में स्थित है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो घटना चक्र सामान्य अध्ययन पूर्वावलोकन श्रृंखला के अंतर्गत भारत के भूगोल में खनिजों से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों का संकलन, जो आपके आगामी परीक्षाओं के रिवीजन के लिए बहुत ही उपयोगी है। इसमें हमने परीक्षाओं की दृष्टि से उन सभी महत्वपूर्ण तथ्यों को कवर किया है जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए उपयोगी और महत्वपूर्ण है। आप इन तथ्यों को तैयार कर लीजिए। दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।